एक गैंग जिसकी इंटिनाशनल स्टाजिश ने राजस्थान को जुलाने की कोशिश की ये गैंग और कोई नहीं बलकि लॉरेंस बिश्णोई का है राश्ट्री राजपूत करणी सेना के चीफ सुदेव सिंग गोगा मेनी की हत्या ने पूरे देश को इला कर रख दिया है जिसके पीछे गैंग्स ओफ लॉरेंस बिश्णोई का हाथ बताया गया इस हत्या कांड में दो शूटर्स की तलाश हो रही है चौकाने वाली बात यह है कि इनमें से एक शूटर सेना का जवान है और सवाल है कि गैंग्स ओफ लॉरेंस बिश्णोई का अगला टारगेट अब कौन है एक मर्डर एक गैंग एक हजार शूटर कैनड़ से पंजाब और अमेरिका से राजस्थान तक फोन को ताबर तोड़ गोनिया घुसे में लाखो लोग रास्टिये राजपूत कर्णी सेना के चीफ सुकदेव सिंग गोगा मेरी के मर्डर ने पूरे राजस्तान में तनाव पेदा कर दिया है गोगा मेरी के मर्डर में ऐसे लिंक मिले हैं जिसने जाँचाजिसों के होश उडा दिये सुक्देव सिंग गोगा मेडी पर गोली चलाने वाले दो हमलावरों की पहचान हो गई है इनमें एक फॉजी है दोनों पर पांच-पांच लाग का इनाम घुशिक कर दिया गया है दोनों के लिंक अब एक बड़े ग्यांग से मिले हैं जैपुर से लेकर दिल्ली तक और तिहार से लेकर पंजाब की जेलों तक अब सिर्फ एक नाम पर पहरा बैठ के आए ये नाम है लॉरेंस बिश्नुई का वही लॉरेंस बिश्नुई जिसने सिद्धुम उसे वाला के मर्डर के जिम्मेदारी ली और अब यही गैंग राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के चीफ सुकदेव सिंग गोगा मेड़ी के मर्डर के पीछे है इसका शक हंडर्ड परसेंट है मामला इतना गंभीर है के पूरा राजस्थान आग बबूला है पूरा राजस्थान गुस्से से उबल रहा है अब इस केस में लौरेंस बिश्णोई के शूटर सामने आने के बाद खत्रा बहुत बड़ा है क्योंकि अब यह गैंग पॉलिटिकल हस्तियों से लेकर बॉलिवोड सितारों की जान लेना चाहता है यह बात साबित हुचकी है लौरेंस बिश्णोई गैंग का पूरा कच्चा जठा इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है लौरेंस बिश्णोई यह गैंग चलाता है उसके नीचे है गोल्डी बरा जो इस वक्त अमेरिका के कैलिफोर्निया में रहता है लौरेंस बिश्णोई का छोटा भाई अनमूल बिश्णोई यह भी अमेरिका के कैलिफोर्निया में रहता है तीसरा बड़ा नाम है नरेश शेटी जो इस वक्त दिल्ली की तेहाड जेल में बंध है चौथा बड़ा नाम है संपत नहरा यह पंजाब की बठिंडा जेल में बंध है पांचवा है संदीप और काला जठेडी वो भी दिल्ली की तेहाड जेल में है जबकि छटा है रोहित गोदारा जिसका ठिकाना अमेरिका में बताया जा रहा है तो ये हैं लौरंस बिश्णोई गैंग का सबसे बड़ा पोस्टर अब सवाल है कि लौरंस बिश्णोई गैंग कैसे सुकदेव सिंग गोगा मेड़ी के मुर्डर में शामिल है कैसे लौरंस बिश्णोई गैंग पूरे उत्तर भारत में राजनीतिक हस्तियों को मौत के घाट उतार रहा है राजस्तान में फिल्मी स्टाइल में हत्याकांड हुआ राजस्तान के बहुत बड़े राजपूत नेता के साथ हमलावरों ने पहले चाए पी और फिर अचानत ताबर तोड़ गूलियां चला दी हत्याकांड के फौरण बात खबर ये आई कि लौरेंस बिश्नोई गैंक के गुर्गे ने राजपूत करणी सेना के राजपूत धक्ष के कतल की जिम्मेदारी ले ली है और इसलिए इस पूरे हत्याकांड पर लौरेंस बिश्नोई की चाप पड़ गई इस मर्डर में दू नाम सामने आएं हैं एक है रोहित राठोर और दूसरा है नितिन फौजी ये दोनों रोहित गुदारा के लिए काम करते हैं फिर देखें सबसे उपर लौरेंस बिश्नोई उसके नीचे दो बड़े क्रिमिनल जिनका इस केस में नाम आया है एक है संपत नहरा जो पंजाब की भटिंडा जेल में बंध है और दूसरा है रोहित गुदारा जिसका ठिकाना अमेरिका में बताया जा रहा है अब नितिन फौजी रोहित गुदारा के लिए काम करता है यानि पूरा कनेक्शन साफ है मामला गंभीर है इसलिए पूरे केस में नाये का तखल शुरू हो चुका है जिस तरह से राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के चीप सुकदेव सिंग गोगा मेड़ी को गोलियों से भूना गया और फिर कातिलों को भागते हुए दुनिया ने देखा उस से राजस्थान बहुत ज्यादा गुस्से में राजस्थान के कई शेहरों में लोग सड़कों पर उत्रे कातिलों की गिरफतारी से लेकर इस मुर्डर केस की तह तक जाने की बात हो रही है जिसने मर्डर किया वो भी स्क्रीन पर जब वो फरार हुआ तब भी वो स्क्रीन पर हत्यारों में एक नाम है नितिन पॉजी सब पूछ रहे हैं कि कौन है नितिन पॉजी तो जवाब है कि नितिन पॉजी हरियानक महिंदर गड़ का रहने वाला है और वो भारतिय सेना का जवान है जबकि दूसरा है रोहित राठोर जो राजस्थान के ही नागाउर का रहने वाला है लेकिन इन दोनों शूटरों में से एक सेनिक का शामिल होना इस पूरे हत्याकान को और खतरनाक बना देता है एक फॉजी के इस हाई प्रोफाइल मर्डर केस में शामिल होने की खबर बहुत हैरान करने वाली है पूरा राजस्थान ही नहीं अब देश के हर कोने से ये बात कि इस हत्याकान में एक फॉजी कैसे शामिल हो गया नितिन फॉजी चार साल पहले सेना में भरती हुआ था उसकी तेनाती राजस्तान के अलवर में थी नौंबर में वो छुट्टी पर घर गया था नो नौंबर के बाद वो वापस घर नहीं लोटा घर से गाइब हो गया थ और अब सुखदेव सिंग मार्डर केस में उसका चेहरा पूरी दुनिया ने देखा सबसे हैरानी की बात ये है कि सुखदेव सिंग गोगा मेड़ी पर हमला होगा इसके इंपुट दो हजार तेज की शुरुवात से ही मिलने लगे थी पंजाब में पूरा कनेक्शन बटिंडा जेल से मिलता बटिंडा जेल के अंदर बंद लोरेंस विस्नुई के गेंगेस्टर संपत नेरा ने साजिश को अंजाम दिया संपत नेरा की ओर से ही एके 47 का इंजाम करने की जानकारी दी गई थी सुगदेव सिंगोगा मेड़ी को मारा जाएगा इस बारे में पंजाब के स्पेशल डीजी ने राजस्तान के डीजी पी को लिखेत रूप में जानकारे दी इस बारे में ATS, DIG ने ADG Intelligence को भी चट्थी लिखी लेकिन मर्डर को कोई नहीं रोक पाया पंजाब पुलिस का दावा साफ है कि फरवरी में प्लानिंग शुरू हुई और दिसंबर में हत्या को अंजाम दिया गया दस महीने तक पुलिस और जांच एजनसियां हाथ पर हाथ धरे बैठी रही पंजाब पुलिस ने राजस्तान पुलिस को फरवरी में ही चट्थी लिखती थी लेकिन 10 महीनों बाद दिसंबर में सुकदेव सिंगोगा मेड़ी की हत्या कर दी गई और कोई कुछ नहीं कर सका बड़ी बात ये है कि सुकदेव सिंगोगा मेड़ी को सुरक्षा की जरूरत थी लेकिन सुरक्षा नहीं दी गई यही वज़ा है कि पंजाब से लेकर राजस्थान और दिल्ली तक राजनीती शुरू हो गई है इस वक्त लॉरेंस बिश्णोई गैंग को लेकर खौफ ऐसा है कि पंजाब पुलिस दिन राद उसी के नेकसस को तोडने का काम कर रही है केंद्र और रज्ज की एजनसियां मिलकर काम कर रही है सुत्रों के मताबिक दिल्ली पुलिस का स्पेशल सेल भी आक्टिव हो चुका है राजस्थान में राश्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुकदेव सिंग की जब से हत्या हुई है दिल्ली पुलिस का स्पेशल सेल गैंक्स्टरों के गुर्गों की कुंडिलियां खंगाले में चुट गया है लॉरेंस बिश्णोई साबर मती जेल में बंध है लेकिन उसके गैंक के अलावा एक हजार शुटर है जिनका रिकॉर्ड फिर से खंगाला जाएगा